KB Thind Class में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में यूपी बोर्ड के क्लास ट्वेल्थ के स्मृति एवं विस्मरण पाठ के सातवें वीडियो का हम अध्ययन करेंगे। यानी इसके पहले छह वीडियो हम बना चुके हैं और ये सातवां वीडियो है जो कि यूनिट नंबर थ्री लेसन का नाम है स्मृति एवं विस्मरण। इसके अंतर्गत आज जो टॉपिक हम पढ़ेंगे वो है विस्मरण के सिद्धांत और विस्मरण को रोकने के उपाय। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। विस्मरण के प्रमुख सिद्धांत, जिनमें से मैं चार सिद्धांतों का यहाँ पर अध्ययन करूँगी क्योंकि ये आपके कोर्स में है। तो सबसे पहला सिद्धांत है ह्रास सिद्धांत। इसके प्रतिपादक एबिंगहॉस हैं। एबिंगहॉस ने विस्मरण के क्षेत्र में काफ़ी स्टडीज़ की, काफ़ी अध्ययन किया। उन्हीं के स्टडीज़ पर बेस्ड है ये ह्रास सिद्धांत, जिसको अनुप्रयोग का सिद्धांत भी कहा जाता है। एबिंगहॉस के अनुसार विस्मरण एक निष्क्रिय मानसिक प्रक्रिया है, यानी भूलने के लिए हमें प्रयास नहीं करता, भूलने के लिए हमें प्रयास नहीं करना पड़ता, ये अपने आप होती रहती है। सीखी गई विषय सामग्री स्मृति चिन्ह के रूप में हमारे मस्तिष्क में अंकित हो जाती है और जैसे जैसे समय बीतता जाता है, जो सीखे गए विषय के स्मृति चिन्ह होते हैं वो धीरे-धीरे धूमिल होते हैं, यानी कमज़ोर पड़ने लगते हैं और उनका ह्रास होने लगता है। इसका कारण क्या है? इसका मुख्य कारण है अनुप्रयोग, यानी जो भी हम सीखते हैं उसको हम दोहराते नहीं हैं, तो न दोहराने के कारण विस्मरण होता है। एबिंगहॉस का सपोर्ट करते हुए थॉर्नडाइक ने भी यही कहा है कि समय के अंतराल के साथ सीखे गए विषय के स्मृति चिन्ह कमज़ोर और धुंधले पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से विस्मरण होता है और हम उन्हें रिकॉल नहीं कर पाते। दूसरा सिद्धांत है बाधा या हस्तक्षेप सिद्धांत। इसका प्रतिपादन व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिकों ने किया था। इस सिद्धांत के अनुसार विस्मरण एक सक्रिय मानसिक प्रक्रिया है, यानी कि व्यक्ति के मस्तिष्क के सक्रिय भूमिका के कारण विस्मरण होता है। विस्मरण का कारण बाधा या हस्तक्षेप होता है। अब सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि बाधा या हस्तक्षेप का अर्थ क्या होता है। किसी भी विषय सामग्री को याद करने से पहले या उसके बाद में जो भी घटनाएँ घटित होती हैं वो बाधा या हस्तक्षेप कहलाती हैं। यह सिद्धांत ये बताता है कि मस्तिष्क में जो भी स्मृति चिन्ह बनते हैं और प्रत्येक नया स्मृति चिन्ह जो बनता है वो पुराने स्मृति चिन्हों को ढकता जाता है और इससे जो पुराने स्मृति चिन्ह होते हैं उनके पुनः स्मरण में बाधा आती है क्योंकि नए स्मृति चिन्ह उनको ढक लेते हैं। इसी को बाधा या हस्तक्षेप सिद्धांत कहते हैं। इसको एग्जाम्पल से समझ लेते हैं कि किसी विषय को याद करने के तुरंत बाद अगर हम कोई और इंटरेस्टिंग टॉपिक या विषय पढ़ने लगते हैं या याद करने लगते हैं तो ऐसे सिचुएशन में जो पहले याद किया गया विषय होता है उसके भूल जाने की संभावना होती है, क्योंकि नया विषय उसको क्या करता है, कवर कर लेता है या ढक लेता है, जिसके कारण जो पहले विषय सीखा गया है उसके रिकॉल में बाधा आती है, यानी हस्तक्षेप पहुंचता है। और यह हस्तक्षेप या बाधा किसके द्वारा पहुंचता है? जो बाद में सीखा गया है उसके द्वारा। इसका दूसरा उदाहरण है कि यदि कोई व्यक्ति किसी विषय को याद करने के बाद सो जाए या थोड़ा रेस्ट ले ले, तो ऐसी स्थिति में चूँकि किसी प्रकार की कोई बाधा नहीं है, हमने कोई नई चीज़ सीखी नहीं, कोई नई चीज़ याद नहीं की, तो ऐसी स्थिति में बाधा नहीं आई, तो बाधा के अभाव के कारण जो विषय हमने सीखा था उसके स्मृति चिन्ह काफ़ी गहरे से मस्तिष्क में हो जाते हैं, स्थापित हो जाते हैं और स्थायी बन जाते हैं, जिसके कारण जनरली ऐसे विषय का विस्मरण नहीं होता। अब हम बात करते हैं संज्ञानात्मक सिद्धांत की, जिसके प्रतिपादक कोहलर, कोफ्का और लेविन थे। इस सिद्धांत के अनुसार याद किए गए विषय के स्मृति चिन्ह समय अंतराल के कारण नष्ट नहीं होते, जैसा कि इसके पहले के सिद्धांतों में बताया गया है, बल्कि वे समय के अंतराल के कारण एक नए रूप में संगठित हो जाते हैं, यानी पुनः संगठित हो जाते हैं। और ये जो नया संगठन होता है या पुनर्संगठन होता है, इसके कारण वे एक विकृत रूप, यानी जो पहले हमने याद किया है उससे कुछ डिफरेंट रूप धारण कर लेते हैं। तो ये जो नया विकृत रूप होता है उसके कारण उस विषय का रिकॉल नहीं हो पाता। और ये जो विकृति होती है, यानी स्मृति चिन्हों के पुनः संगठित होने के कारण जो विकृति बनी है, वो विकृति जितनी ज़्यादा होती है, विस्मरण की मात्रा भी उतनी ही ज़्यादा होती है। अब हम बात करते हैं दमन सिद्धांत की। दमन सिद्धांत जिसके प्रतिपादक फ्रायड महोदय हैं, और इस सिद्धांत का एक दूसरा नाम भी है अभिप्रेरणात्मक सिद्धांत। फ्रायड विस्मरण को एक सक्रिय मानसिक प्रक्रिया मानते हैं और इनका कहना है कि हम भूलते हैं क्योंकि हम भूलना चाहते हैं। तो इस प्रकार विस्मरण जो है एक सक्रिय मानसिक प्रक्रिया है, यानी हमारा मस्तिष्क विस्मरण के लिए सक्रिय भूमिका निभाता है। और इस विस्मरण के पीछे हमारी अपनी इच्छा और अभिप्रेरणा होती है। हम अपने जो भी दुखद अनुभव होते हैं, अप्रिय अनुभव होते हैं या कटु यादें होती हैं, उनको भूलना चाहते हैं, इसलिए हम उन्हें अचेतन में दमित कर देते हैं। इसके कारण वे अनुभव हमारे चेतन मन से हट जाते हैं और कहाँ चले जाते हैं? अचेतन मन में दमित हो जाते हैं और उनका विस्मरण हो जाता है। ये विस्मरण दो तरीके का हो सकता है, या तो पूर्णतया विस्मरण हो जाता है, यानी फिर वो हमें दोबारा कभी याद नहीं होती, या कुछ हद तक विस्मरण हो जाता है जो कि कभी प्रसंग छेड़ने पर हमें याद भी आ सकता है। विस्मरण जो होता है वो अभिप्रेरित होते हैं या हम भूलना चाहते हैं, इस कारण चीज़ों को भूल जाते हैं और उनका विस्मरण होता है। तो इस प्रकार का जो विस्मरण होता है उसे अभिप्रेरित विस्मरण कहा जाता है। सिद्धांतों के बाद अब हम देख लेते हैं कि जो भी विस्मरण होता है उसको रोकने के क्या उपाय हैं, यानी विस्मरण को कैसे रोका जा सकता है, किन उपायों को अपनाया जा सकता है जिससे कि हम जो भी चीज़ें हमने सीखी हैं उनको भूलें ना। तो सबसे पहला उपाय है दोहराना। जो भी चीज़ हमने सीखी है, जो भी विषय सामग्री हमने सीखी है, उसको हम नियमित अंतराल पे कुछ-कुछ समय पर दोहराते रहें तो विस्मरण को रोका जा सकता है। दूसरा उपाय है स्वास्थ्य का ध्यान रखना। एक अस्वस्थ व्यक्ति की स्मरण शक्ति कमज़ोर हो जाती है और वो चाह कर भी सीखी गई चीज़ों का रिकॉल नहीं कर पाता। इसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। स्वास्थ्य का ध्यान रखने पर जब हमारा स्वास्थ्य सही होगा तो हम चीज़ों को लंबे समय तक याद करके रख पाएंगे और विस्मरण को रोक सकेंगे। तीसरा उपाय है विश्राम, यानी कि किसी भी पाठ को याद करने के बाद कुछ देर का विश्राम कर लिया जाए तो विस्मरण नहीं होता। क्यों? क्योंकि जो भी हमने सीखा है उसमें किसी प्रकार की बाधा नहीं आती और उसके स्मृति चिन्ह जो होते हैं वो मस्तिष्क में काफ़ी मजबूती से स्थापित हो जाते हैं। अति शिक्षण, किसी भी विषय को जब हम बहुत अच्छी तरीके से सीख लेते हैं, अच्छी तरह से याद कर लेते हैं, तो विस्मरण की संभावना कम होती है। इच्छा शक्ति, जब हम किसी भी विषय, किसी भी पाठ को एक दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ सीखते हैं, याद करते हैं, तो उसके स्मृति चिन्ह हमारे मस्तिष्क में स्थायी हो जाते हैं और विस्मरण नहीं होता। साहचर्य की स्थापना, सीखे गए विषय का किसी अन्य विषय के साथ या किसी अन्य तथ्य के साथ जब साहचर्य स्थापित कर दिया जाता है, उस विषय को भूलने की संभावना कम होती है, क्योंकि साहचर्य के कारण आवश्यकता पड़ने पर वो विषय सामग्री हमें याद आ जाती है। सस्वर पाठन, यानी कि बोल बोल कर सस्वर पाठ करने से क्योंकि हम एक्टिव होते हैं, सक्रिय होकर सीख रहे होते हैं, इसलिए विस्मरण की प्रवृत्ति कम होती है। निंद्रा, याद करने के उपरांत अगर हम थोड़ी देर के लिए सो जाएं तो विषय के स्मृति चिन्ह हमारे मस्तिष्क में काफ़ी गहरे स्थापित हो जाते हैं और विस्मरण कम होता है। नशे से बचाव। जो भी नशीले पदार्थ होते हैं वो हमारे मस्तिष्क पर असर डालते हैं और विस्मरण की मात्रा को बढ़ाते हैं। अतः अगर व्यक्ति कोई नशीले पदार्थों का सेवन करता है तो उसे उन नशीले पदार्थों का सेवन छोड़ देना चाहिए, इससे विस्मरण की मात्रा कम होती है। लंबी छुट्टियों में अध्ययन। जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं जनरली जब भी लंबी छुट्टियां होती हैं, कोई त्यौहार की, दशहरा, दिवाली या फिर गर्मी की छुट्टियां, उन छुट्टियों में वो अपना स्टडी जो होता है वो बंद कर देते हैं, यानी पढ़ना लिखना बंद कर देते हैं, किताब पैक करके रख देते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, जो भी विषय वो सीखे हुए होते हैं, पढ़े हुए होते हैं, उसको भूल जाते हैं। इसलिए ये ज़रूरी है कि लंबी छुट्टियों में भी जो कुछ भी पढ़ा है उसको दोहराते रहना चाहिए और अपनी स्टडी को कंटिन्यू करना चाहिए। छुट्टियां भी इंजॉय करें और प्लस स्टडी भी करते रहें, तो विस्मरण की जो मात्रा होती है वो कम हो जाती है। बिल्कुल गर्मी की छुट्टियों में भी पढ़ाई करनी चाहिए। तो ये थे विस्मरण को रोकने के उपाय। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और वीडियोस को शेयर कीजिए। तब तक पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और देखते रहिए मेरा चैनल KB Thind Class. नमस्कार।